Assalamu alaikum. Today we have lecture number 26 on mutation और discontinuous variation. इस लेक्चर में हम म्यूटेशन के बारे में देखेंगे कि म्यूटेशन है क्या और किस किस वेज पे म्यूटेशन होती है, मतलब उसकी कितनी वेरियस टाइप्स हैं म्यूटेशन की। तो सबसे पहले हम म्यूटेशन को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे इसने एक सिंपल सी डेफिनेशन इसकी बताई है इंट्रोडक्शन में कि sudden heritable change in genetic material और character of an organism is known as mutation. अगर हमें कोई बताए हमारे सामने अगर कोई म्यूटेशन वर्ड ले तो सबसे पहली चीज़ हमारे माइंड में आती है कैंसर, उसकी एग्जांपल कैंसर आती है। That is an abnormal growth of an organism, यानी कि जब एबनॉर्मल ग्रोथ होती है हम उसको क्या कहते हैं, म्यूटेशन। अब एबनॉर्मल ग्रोथ से हमारे पास हमारी जो एग्जांपल हमारे माइंड में आती है वो आती है कैंसर की। लेकिन इस कॉन्सेप्ट को ठीक करने के लिए हमें जानना ज़रूरी है कि बेसिकली म्यूटेशन क्या है। एक वे से तो बिल्कुल ठीक है कि भाई एबनॉर्मल ग्रोथ जो है किसी भी ऑर्गेनिज्म की उसको हम म्यूटेशन कहते हैं, लेकिन जब हम उसकी एग्जांपल में हम कैंसर को कोट कर रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हर म्यूटेशन हमारे पास कैंसर होगी। जैसे इसने यहाँ पे जनरल डेफिनेशन दी है कि sudden heritable change in genetic material और कैरेक्टर, यानी कि कोई भी चेंज जेनेटिक मटेरियल में हमारा कोई भी चेंज होना उसको हम क्या कहते हैं, म्यूटेशन कहते हैं। इसको हम आगे उसकी टाइप्स में जस्टिफाई करेंगे कि भाई कैसी किस किस्म की mutations की हम बात कर रहे हैं। Individual showing these changes are known as mutants, यानी कि जिन जिस बंदे में ये म्यूटेशन हो रही होती है उसको हम म्यूटेंट भी कह सकते हैं। An individual showing an alter, uh, altered phenotype due to the mutation are known as variant. और जो फिनोटाइप यानी कि जिसमें वो हो रही होती है और वो अपनी फिनोटाइप यानी कि ज़ाहिरी तौर पर हमें नज़र आ रही होती है तो वो हमारे लिए क्या, हम उसे क्या कहते हैं, वेरिएंट कहते हैं। फैक्टर और agents causing mutation are called as mutation, mutagens, यानी कि जिस फैक्टर पे बेस करती है कि म्यूटेशन होगी तो हम उसको क्या कहते हैं, म्यूटेशन कहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आ, हम इस चीज़ की बात करें कि म्यूटेशन कौन सी बेस पे हो रही है, अगर वो अगर हम उसकी सीक्वेंस बेस्ड पे बात करें कि म्यूटेशन हो रही है तो हम उसमें क्या कहते हैं कि या तो उसमें डुप्लीकेशन हो रही है, एडिशन हो रही है, डिलीशन हो रही है, तो वो जिस फैक्टर की वजह से हो रही है उस फैक्टर को हम क्या कहते हैं, म्यूटेशन, म्यूटेशन, ठीक है। Mutation which causes changes is based uh, is uh, base sequence of a gene is known as gene mutation or point mutation. ये हमारा नेक्स्ट लेक्चर का टॉपिक रहेगा कि जीन म्यूटेशन के बारे में हम पढ़ेंगे कि जीन म्यूटेशन हमारे पास क्या होती है। ठीक हो गया।
अब आते हैं इसकी हिस्ट्री के ऊपर कि भाई म्यूटेशन को ऑब्जर्व सबसे पहले किसने किया था, फिर उसको कोट किसने किया और क्या चीज हुई, ठीक है। English farmer Seth White recorded case of mutation first time in 1791 in male lamb with unusual short legs. यानी कि फर्स्ट टाइम 1991 में इस फार्मर ने अपनी जो मेल लैम्ब था उसके शॉर्ट लेग, अनयूजुअल लेग उसके आ गए थे, तो इसने वो ऑब्जर्व किया। क्यों? क्योंकि इसके पास प्योर ब्रीडिंग हुई होगी और इसने क्या किया होगा, उसने जब उसके क्रॉस में उसकी जनरेशन देखी होगी तो वो उसके शॉर्ट लेग्स हुए होंगे, तो वहां से जो फर्स्ट ऑब्जर्व ऑब्जर्व हुई तो उस म्यूटेशन को क्या, शॉर्ट लेग्स की जो म्यूटेशन थी मेल लैम्ब की, ठीक है ना। वेरिएंट यानी कि डिफरेंट उसकी फिनोटाइप में चेंजेस आई, उसके जो पेटल्स थे उसके साइज में, उसके साइज में डिफरेंस आया, उसके कलर में डिफरेंस आया, तो वहां पे इसने कहा कि भाई ये एक और किस्म की चीज है जो कि म्यूटेशन है, इसने उसको म्यूटेशन का नाम दिया। Systematic study of mutation was started in 1910 with Morgan, genetically analyzed Y I mutant of Drosophila. और जो हम ऑलरेडी वाई आई म्यूटेंट को पढ़ चुके हैं तो उसको भी, उसमें, उसको भी हम क्या कह सकते हैं, म्यूटेशन कह सकते हैं, ठीक है। इन 1910 इस पे एक पूरी बुक भी लिखी जा, जा चुकी है, मेरे ख्याल में उसका नाम है the theory of mutation, the theory of mutation के नाम से बुक है, पुरानी बुक है, ऑलरेडी लिखी जा चुकी है। इसके बाद J H Miller induced mutation in Drosophila by using X-ray in 1927, he was awarded with Nobel Prize in 1946। J H Miller ने क्या किया, इंड्यूस म्यूटेशन। इंड्यूस म्यूटेशन के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे कि वो किस बेस पे होती है और इंड्यूस म्यूटेशन होती क्या है, ठीक है ना। एक्सरे के थ्रू उसने इंड्यूस म्यूटेशन करवाई, यानी कि वो मैं नीचे चलिए डिफाइन करके बता दूंगा, और उसको नोबेल प्राइज मिला 1946 में। अब आते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ म्यूटेशन की तरफ। Generally mutant alleles are recessive in their wild type और नॉर्मल एलील्स। फॉर एग्जांपल, अब म्यूटेंट एलील्स की अगर ये बात कर रहा है तो मेरे पास म्यूटेंट एलील्स क्या चीज है, और यहाँ पे एक और टर्म हमने देखी इसी लाइन में, वाइल्ड टाइप और नॉर्मल एलील्स। वाइल्ड टाइप और नॉर्मल एलील्स हमारे पास दोनों सेम है, हम इसको वाइल्ड टाइप को नॉर्मल एलील कहते होते हैं, ठीक है ना, या नॉर्मल एलील्स को हम वाइल्ड टाइप कहते होते हैं, यानी कि ये मेरे पास वाइल्ड टाइप एलील है, उसका मतलब है कि ये मेरे पास एक नॉर्मल एलील है। अब यहाँ पे ये बता रहा है कि mutant allele are recessive to their wild allele, वो रिसेसिव में मौजूद होते हैं, जहां पे वो डोमिनेंट हो जाएंगे तो वहां से क्या चीज हो जाएगी, हमारे पास वेरिएशन आ जाएगी। Most mutation have harmful effect but some mutations are beneficial. अब ये पॉइंट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सम, अब ऊपर जो हमने डेफिनेशन पढ़ी थी उसको मैं जरा सा यहाँ पे डिफेंड करूंगा इस चीज से, इस वाली लाइन से कि most mutation have harmful effect. अब उसी हार्मफुल इफेक्ट को हम क्या, हम कैंसर की बात कर रहे हैं कि हमारे पास वो जो कैंसर प्रोड्यूस हो रहा है वो हमारे लिए हार्मफुल है, वो जो म्यूटेशन हो रही है तो वो हमारे लिए हार्मफुल है, but some mutations are beneficial.
और कुछ mutations फिर ऐसी हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल हैं। अब वो बेनिफिशियल हमारे लिए कौन सी हैं? बेनिफिशियल mutations को हम हेल्पफुल mutations भी कहते होते हैं, ठीक है। तो वो बेनिफिशियल mutations हमारे लिए कैसी हैं, उसको मैं यूँ कह सकता हूँ कि जैसे कुछ एनिमल्स हमारे पास ऐसे हैं उनमें mutations हो जाती है, तो अब फिनोटाइपिकली हम क्या कह सकते हैं कि उसके कलर में चेंज होगा या उसके फिजिकल अपीयरेंस में चेंज होगा। तो हमारे पास कुछ एनिमल्स ऐसे हैं, अगर आपने बटरफ्लाई देखी हो, इसी तरह कोई ऐसा जानवर जो कि बिल्कुल दरख्त की तरह लगता हो, यानी कि अगर वो दरख्त पे बैठा हुआ हो तो हमें नहीं पता लगता कि यहाँ पे अ, कोई चीज़, कोई एनिमल बैठा हुआ है या कोई बटरफ्लाई बैठी हुई है, ठीक है, ऐसे होता है ना। वो भी उसकी स्पीशी भी चेंज होती है, लेकिन उसमें म्यूटेशन, उस पर फैक्टर जो इफेक्ट करते हैं वो एनवायरमेंटल फैक्टर इफेक्ट करते हैं, जिसकी वजह से म्यूटेशन हो जाती है। और वो क्या करती है, वो उसको अपना जो उसकी फिनोटाइप हो जाती है वो उस म्यूटेशन की वजह से चेंज हो जाती है। और वो हेल्पफुल फिर कैसे होती है उसके सर्वाइवल के लिए। अब फॉर एग्जांपल अगर मुझे वो नहीं नजर आ रही या किसी और जो प्रीडेटर है उसको वो नहीं नजर आ रही, अ, शिकार अपना नहीं नजर आ रहा, तो फिर क्या हुआ, उसका सर्वाइवल रेट बढ़ गया, वो बच गया वहाँ से वो जानवर, अगर उसका दरख्त की तरह। तो ये जो mutations हैं कुछ, वो उनके सर्वाइवल में हेल्प करती हैं। और थर्ड इसकी एक बेनिफिट हमारे पास एडवांटेज ये आ जाती है कि हमारे पास वेरिएशन की वजह से कुछ ऐसी mutations हो जाती हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल होती हैं और वो अपनी नॉर्मल या वाइल्ड टाइप की जो एलील्स होती हैं उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छी सलाहियत रखने वाली होती हैं, तो हमारे लिए इस केस में बेनिफिशियल होती है। Spontaneous mutation occur at very low rate, ये भी हम नीचे पढ़ेंगे बेस्ड पे कि किस बेस पे स्पॉन्टेनियसली म्यूटेशन होती है। स्पॉन्टेनियसली का मतलब है कि बड़ी जल्दी हो जाती है, ठीक है ना, लेकिन काफ़ी लो रेट पे होती है, यानी कि उसका म्यूटेशन जो है तो काफ़ी जल्दी, यानी कि उसकी जो अमाउंट है ना, अमाउंट ऑफ म्यूटेशन वो ज़्यादा नहीं होती, यानी कि बहुत रेयर केसेस में होती है। Some genes shows high rate of mutation such as such genes are called as mutable genes. अब जोन सी जीन्स में हाई रेट यानी कि एक ही जीन है और उसमें काफ़ी बार यानी कि काफ़ी तेज़ी से उसमें म्यूटेशन हो रही है, तो उसको हम क्या कहते हैं, उस जीन को हम क्या कहते हैं, mutable gene. Highly mutable sites within a gene are known as hotspot. और अब ऊपर वाले पॉइंट के नीचे ये वाला पॉइंट आता है कि जिन जीन्स में हाई रेट ऑफ म्यूटेशन होती है और जिस पॉइंट पे सबसे ज़्यादा म्यूटेशन होती है या जिस साइट पे सबसे ज़्यादा म्यूटेशन होती है जीन में, उसको हम क्या कहते हैं, hotspots of the gene mutation. ठीक हो गया। Mutation can occur in any tissue और सेल, सोमैटिक और जर्मिनल दोनों में हमारे पास म्यूटेशन हो सकती है ऑफ एन ऑर्गेनिज्म।
अब आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ म्यूटेशन। म्यूटेशन कितनी क्लास, यानी कि डिवीजन उसकी किस किस बेस पे हुई है। The first one is based on survival of an individual, जिसमें हमारे पास बेनिफिशियल भी आ जाते हैं, वही वाली ऊपर वाली टाइप, ठीक है। Second one is based on causes of mutation, third one is tissue of origin, जो हम सोमैटिक और जर्मिनल ऊपर देख चुके हैं, और based on direction of mutation, ठीक है। तो ये चार क्लासिफिकेशन ऑफ म्यूटेशन आज हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे। So the first one is survival of an individual, यानी कि किस सर्वाइवल बेस्ड पे हमारे पास म्यूटेशन होती है। The first one is lethal mutation. अब लिथिल म्यूटेशन मेरे पास क्या है? When mutation causes death of all individual undergoing mutation are known as lethal mutation. इसको बेसिक समझने के लिए मैं क्या कह देता हूँ कि हमारे पास, आप लोग जब ड्रग्स के बारे में पढ़ोगे तो ड्रग्स में हमारे पास एक एलडी डोज होती है, एलडी फिफ्टी की वैल्यू होती है। वो एलडी वैल्यू क्या होती है? लिथिल डोज होती है, यानी कि 50% में अगर ये, अ, मेडिसिन या ये ड्रग मैं किसी को दूं तो इसके 50% चांसेस है कि, यानी कि 50% चांसेस पे हम कहते हैं कि इसके 50% चांसेस है कि ये जो जिस ऑर्गेनिज्म को मैं ये ड्रग दे रहा हूं तो वो मर जाएगा और 50% चांसेस है कि वो सर्वाइव कर जाएगा। तो इसी तरह जो हम अगर जनरली लिथिल म्यूटेशन को देखेंगे तो जिस केस में हमारे पास, जिस केस में हमारे पास सारे के सारे इंडिविजुअल्स मर जाएंगे तो उसको हम क्या कहेंगे? लीथल म्यूटेशन, यानी कि एक ऐसी म्यूटेशन हुई जिससे सारे के सारे जो, अ, इंडिविजुअल्स थे वो मर गए, तो वो म्यूटेशन कौन सी होगी? Lethal mutation. फॉर एग्जाम्पल इसमें अगर हम यूं देख लें कि मैं एक, अ, केस स्टडी कर रहा हूं किसी भी एनिमल पे और उसको मैंने कोई ड्रग दी, यानी कि मैंने इंड्यूस म्यूटेशन करवाई, वो मैं आगे फिर इस चीज़ को मैं पॉइंट को दोबारा रिवाइज कर लूंगा कि हमने उसमें इंड्यूस म्यूटेशन की। इंड्यूस म्यूटेशन का मतलब है कि मैंने खुद से की, मैंने ज़बरदस्ती करके म्यूटेशन की, और उस म्यूटेशन से क्या हुआ कि जो मेरा केस स्टडी में मैंने जितने, अ, जो एनिमल्स थे या जितने भी ऑर्गेनिजम्स थे मेरे इंडिविजुअल्स थे वो सारे के सारे मर गए। तो वो मेरी जो म्यूटेशन मैंने इंड्यूस म्यूटेशन जो की थी वो कौन सी म्यूटेशन हुई? लीथिल म्यूटेशन हुई। क्यों? क्योंकि सारे के सारे इंडिविजुअल मर गए। The second one is sublethal mutation that causes the death of 90% of individual, यानी कि रेशो में देखी जाए तो 10 में से 9 मर जाते हैं और एक सर्वाइव कर जाता है, तो उसको हम सबलीथल म्यूटेशन कह सकते हैं। Subvital mutation, such mutation kill less than 90% of individual. For example, uh, 10 individual हैं तो उनमें से 8 मर जाते हैं, 7 मर जाते हैं, 6 मर जाते हैं, तो उसको हम कौन सी कहते हैं? सब वाइटल म्यूटेशन कहते हैं। वाइटल म्यूटेशन हमारे पास क्या होती है? When mutation does, does not Affect the survival of an individual are known as vital, जिसमें कोई भी ना मरे, यानी कि अ, क्या चीज़ हो उसमें, म- अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास दस है ना, तो उसमें अगर एक आदमी मर जाता है तो वो भी इसी कैटेगरी में आ जाता है वाइटल म्यूटेशन में, और या दस के दस सरवाइव कर जाते हैं, यानी कि ज़्यादा उसके सर्वाइवल पे, यानी कि उसके मरने और, और जीने पे उसका कोई म्यूटेशन का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसको हम ये फिजिकल अपीयरेंस जो कह रहे हैं वो उसकी फिजिकल अपीयरेंस में आ जाती है, तो उसको हम वाइटल म्यूटेशन कह सकते हैं। And the last one is super vital mutation. This kind of mutation enhance the survival of individual. अब यहाँ पे मैं चीज उस ऊपर वाली जो पिछले स्लाइड में हम बेनिफिशियल म्यूटेशन देख रहे थे उसको मैं डिफेंड कर सकता हूँ कि सुपर वाइटल म्यूटेशन कौन सी mutations होती हैं जो कि इनहेंस करती हैं सर्वाइवल ऑफ एन ऑर्गेनिज्म। वही एग्जाम्पल मैं फिर कोट करूँगा कि अगर प्रीडेटर है उसका कलर दरख्त की तरह ही है तो फिर क्या, अ, एक प्रे है उसका कलर दरख्त की तरह ही है तो प्रीडेटर को वो नजर ही नहीं आएगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि उसका सर्वाइवल रेट बढ़ गया। क्यों? क्योंकि उसको वो नजर ही नहीं आया और वहाँ से क्या हुआ कि उस वो सर्वाइव कर गया। अगर उसका कलर दरख्त पे नजर आ जाता तो वो जो प्रीडेटर था वो तो डायरेक्टली उसको किल कर देता ना। तो इस तरह की म्यूटेशन जो कि एक इंडिविजुअल को इनहेंस सर्वाइवल के ज्यादा चांसेस बढ़ाने में मदद करे तो उस म्यूटेशन को हम क्या कहते हैं, सुपर वाइटल म्यूटेशन। अब आते हैं सेकंड वन पे कि based on the mutation, mutation based on causes of mutation, यानी कि कॉजेज ऑफ म्यूटेशन कौन से होते हैं। अब यहाँ पे ये दो ऊपर हम ऑलरेडी इंड्यूस और स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन के बारे में देख चुके हैं, यानी कि उसको वो वर्ड हम देख चुके हैं। अब यहाँ पे आप लोगों को समझ आ जाएगी कि स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन क्या होती है, that occur naturally without any case, यानी कि ये किसी भी केस, यानी को, कोई भी इसका कॉज नहीं होता, विदाउट एनी कॉज ये चीज, ये स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन हो जाती है, यानी कि खुद ब खुद हो जाती है, ठीक है। The rate of spontaneous mutation is very slow, ये बहुत स्लो होता है। Rate of spontaneous mutation is higher in eukaryote than prokaryote. UV light, UV light of sunlight cause mutation in bacteria. अब ये उसने सिंपल से उसकी एग्जांपल दे दी कि हमारे पास है। अब स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन में क्या होता है कि uh, ये इसका रेट जो होता है वो काफ़ी स्लोली ये बढ़ती जाती है। अगर मैं um, उसकी बात करूँ, uh, कोई सही एग्जांपल मेरे माइंड में नहीं आ रही है अभी, तो इस नेक्स्ट पॉइंट में बताया कि भाई हमारे पास यूकैरियोट में ज़्यादा होता है बजाय प्रोकैरियोट के, और उसने यूवी लाइट की एग्जांपल दी of sunlight, UV light जो सनलाइट की है that cause the mutation in bacteria, और वो ये स्पॉन्टेनियस होती है, बड़ी स्लोली ये आगे जा रही होती है, ठीक है ना।
अच्छा, इंड्यूस म्यूटेशन क्या है? Mutations produce due to treatment with either a chemical or physical agent are called as induce mutation. जैसे ऊपर मैं पिछली स्लाइड में बता चुका हूँ, इंड्यूस्ड म्यूटेशन वो वाली म्यूटेशन जो मैं खुद, जो मैं ज़बरदस्ती करना चाहूँ, एक ऐसी म्यूटेशन जिसको मैं ज़बरदस्ती कॉज करना चाहूँ, उसको हम क्या कहते हैं? Induced mutation. इसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल अगर हम करंट सिनेरियो में लें तो कोविड नाइन्टीन की ले सकते हैं। अगर कोविड नाइन्टीन की पुरानी स्ट्रेन मौजूद थी और उसका सारा कुछ ऑलरेडी 2000 में हो चुका था, तो जो ये सेकंड स्ट्रेन आई है ये किस वजह से आई है, इसको हम अगर इंड्यूस्ड म्यूटेशन कह दें, चाहे जो हम्म, हमारे पास मिथ्स हैं कि चाइना ने किया या अमेरिका ने किया, जिसने भी किया है, मतलब या वो खुद ब खुद म्यूटेशन उसमें आई है या जो भी एक्सपेरिमेंट हुआ, ठीक है, अगर हम उसको इंड्यूस्ड म्यूटेशन के ज़ुमरे में लाए ना, तो किसी ने उसमें इंड्यूस्डली यानी कि ज़बरदस्ती करके उसमें म्यूटेशन की, और वो म्यूटेशन किस लिए, कैसे, आइदर बाय अ केमिकल और फिजिकल एजेंट, तो उस म्यूटेशन को मैं क्या कहूँगा, induced mutation. The agent capable of inducing such mutation are known as mutagen. अब जो एजेंट होता है दैट कैपेबल ऑफ इंड्यूसिंग, यानी कि जो एजेंट वो यूज कर रहा है, चाहे वो केमिकल है या फिजिकल एजेंट है, उसको हम क्या कहेंगे, mutation. Use of uh, induced mutation for crop improvement program are known as mutation breeding. X-ray causing mutation in cereal cereals. अच्छा, अब use of induced mutation for crop improvement program. अब क्रॉप इंप्रूवमेंट प्रोग्राम क्या है हमारे पास? अगर हम गोल्डन राइस की बात सुनते हैं, गोल्डन राइस वाला वर्ड सुनते हैं, उसमें क्या चीज, वो क्या है, इंड्यूस्ड म्यूटेशन करके उसकी ऐसी वो कॉज की है, यानी कि ऐसी उसकी जनरेशन ले रहे हैं ऐसी म्यूटेशन करके जो कि ज्यादा बेनिफिशियल है, जो कि ज्यादा इनहेंस करके उसकी जो वो है वो पावर है या विटामिन्स की या ग़िज़ाइयत की जो ताकत है वो क्या है, वो काफ़ी ज़्यादा है। जो किस वजह से है, यानी कि इंड्यूस्ड म्यूटेशन की वजह से, जो हम खुद कॉज करते हैं, जिसका रिजल्ट हमें पता होता है कि इसका रिजल्ट हमें बेनिफिशियल होगा, इम्प्रूव होके ये वाली चीज़ आएगी, ठीक है। Third one is based on tissues of origin. Tissues of origin में हमारे पास दो ही चीज चीज़ें आ सकती हैं, एक सोमैटिक म्यूटेशन आ सकती है सोमैटिक लेवल पे और एक जर्मिनल लेवल पे। तो सोमैटिक लेवल पे म्यूटेशन क्या चीज़ होती है? और the mutation occurring in somatic cells that is called somatic mutation. In asexual reproduction species, somatic mutation transmit from one progeny to the next progeny. अब asymmetric जो जो asexual reproduction होती है उसमें हमारे पास ये somatic mutation transfer हो सकती है। सेकेंड वन है germinal mutation. When mutation occur in gametic cells or reproductive cells are known as germinal mutation. जब हमारे पास गमीटिक सेल्स में म्यूटेशन आ सकती है, यहाँ पे इसको हम यूं भी कह सकते हैं कि जैसे हम पीछे पढ़ के आ चुके हैं ये तो क्रॉसिंग ओवर वाला टॉपिक, इसमें भी अगर हमारे पास इसको हम म्यूटेशन के ज़ुमरे में भी कह सकते हैं कि क्रॉसिंग ओवर हुई है। अगर वो इन, कोई इन्वायरमेंटल फैक्टर की वजह से उसमें क्रॉसिंग ओवर हो जाती है या किसी भी वजह से उसमें क्रॉसिंग ओवर हो जाती है तो वो भी एक टाइप ऑफ म्यूटेशन है जिसको हम ट्रांसलोकेटिंग म्यूटेशन भी कह सकते हैं। लेकिन वो ट्रांसलोकेटिंग वाला कॉन्सेप्ट ज़रा सा चेंज है। लेकिन हमारे पास फिर अगर उसमें म्यूटेशन हो जाती है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे ट्रांसलोकेटिंग वाला, ठीक है ना। तो अगर उस तरह की म्यूटेशन हो जाती है तो वो फिर क्या होती है, चूँकि क्रोमोसोम्स पे होती है, क्रोमोसोम्स फिर जर्मिनल से उसमें क्या करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वो फिर पास ऑन हो जाती है नेक्स्ट जनरेशन में। तो इसी तरह in sexual reproduction species only germinal mutation are transmitted to the next generation. The last one is based on direction of mutation के हमारे पास इसकी दो ही डायरेक्शन हो सकती हैं, या तो वो फॉरवर्ड म्यूटेशन होगी या वो रिवर्स म्यूटेशन होगी। तो फॉरवर्ड म्यूटेशन क्या है? When mutation occurs from the normal और wild type allele to mutant allele are known as forward mutation. Forward forward mutation का वर्ड जब भी आपके सामने आए तो यहाँ से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि फॉरवर्ड का मतलब हुआ कि नॉर्मल जो अलील्स हैं उससे म्यूटेंट अलील में चेंज होना, यानी कि नॉर्मल से चेंज होना म्यूटेंट पे। नॉर्मल हमारे हम सबके ऑलरेडी नॉर्मल होते हैं, उसमें से अगर कोई अलील म्यूटेंट हो जाता है तो हम उसको कौन सी म्यूटेशन कहेंगे कि फॉरवर्ड म्यूटेशन हुई है, कि जो नॉर्मल अलील्स थे वो चेंज हुए हैं म्यूटेंट्स में, तो उसको हम क्या कहेंगे, forward mutation. Similarly reverse mutation totally इसका उलट होगा। अब वो क्या है, when mutation occurs in reverse direction that is formed mutant allele to the normal allele और wild type allele are known as reverse mutation. अब रिवर्स म्यूटेशन क्या चीज है कि ऑलरेडी किसी ऑर्गेनिज्म में म्यूटेंट म्यूटेंट जीन्स मौजूद है, म्यूटेंट एलील मौजूद है, लेकिन अगर हम उसको फॉर एग्जांपल मैं कैंसर को ही ले लेता हूँ, अगर किसी को कैंसर की बीमारी है और वो क्या होता है कि वो कैंसर की बीमारी स्लोली वो ठीक हो रही है, यानी कि बैक टू द नॉर्मल आ रही है, यानी कि म्यूटेंट अलील से back to the wild type या नॉर्मल अलील्स बन रहे हैं, वापस वो आ रहा है, तो उसको हम कौन सी म्यूटेशन कहेंगे, रिवर्स म्यूटेशन। तो होप सो कि ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी कि हमने म्यूटेशन की डेफिनेशन के बारे में पढ़ा, उसकी हिस्ट्री के बारे में पढ़ा, उसके बाद उसके क्लासिफिकेशन कितने बेसिस पे हुई, वो फोर बेसिस हमने पढ़ी, उसके अंदर कौन कौन सी टाइप्स आती थी वो भी हमने पढ़ ली। तो ये था हमारा बेसिक लेक्चर, यानी कि उसके इंट्रोडक्शन पे कि म्यूटेशन हमारे पास क्या होती है और किस किस टाइप की म्यूटेशन होती है। तो कल हम इसकी क्लासिफिकेशन ऑफ म्यूटेशन होती है, ठीक है, कल हम इसकी टाइप्स पढ़ेंगे कि हमारे पास जीन में कैसी म्यूटेशन होती है या क्रोमोसोम म्यूटेशन कैसी होती है या पॉलीप्लॉइडी या जीनोमैटिक mutations कैसी होती हैं। तो कल हम इन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। So this was for today, thank you so much. Mutations और डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन।